मुंबई पुलिस कमेशनर परमवीर सिंग जी मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आपने यूनिफॉर्म पहनते वे जूट बोला है आज रिपबलिक मीडिया नेटवर्क ने बार्क के ओफीशल कम्यूनिकेशन को देश की जनता के सामने रखा है जिसने ये बता दिया है कि परमवीर सिंग जी रिपबलिक के खिलाफ एक भी एविडेंस बार्क में नहीं था बार्क ने एक भी बार नहीं का कि रिपबलिक ने टियार्पी मैनुक्लेशन किया है मता आपने क्या है बरमवीर जी आपने देश की जंता के सामने जूट बोला आपने कुछ फ्रेंडली पत्रकारों के साथ मिलकर देश की जंता को बरगलाने की कोशिश करी आप Civil Services Code of Conduct के अंदर आते हैं आप इस देश के संविधान के अंदर आते हैं और आपने उसका पालन न interrogation करो, दस घंटे से आपने मुझे एक कमरे में बठा के रखा, ना कुछ खाने को दिया, ना कुछ आपने पानी पीने को दिया, और आपने मेरे custodial interrogation किया, जो bail आपने के, जो high court, जो court के order का उलंगन है, anticipatory bail के बावजूद आपने मेरे phones को seize किया परमवीर जी, this is absolutely not just done, but again परमवीर जी आपने दिखा दिया, कि आपकी दमनकारी सोच कैसी है, इतियास उठाके देखिए परमवीर जी, जब भी आपके जैसे दमनकारी police officers ने, एक सचे journalist, एक independent media organization के किलाफ, कोई भी action लेने की कोशिश करिए, इतियास के पन्नों में वो डंप हो चुके हैं, देश की जनता ने उनको नकारा है, क्योंकि सत्य को आप रतारित कर सकते हैं, सत्य को आप परिशान कर सकते हैं, पर सत्य को आप पराजिद नहीं कर सकते हैं, और देश की जनता परम पर मैं आपसे जो आपने इस देश के समविधान को रंगं किया है उसके लिए आपसे सवाल मुश्टार रहूँगा परमवी जी रोक सकते हैं तो रोको जाएं